लोकसभा चुनाव 2024 की अब तक की सबसे बड़ी कवरेज।
उत्तर प्रदेश की हर लोकसभा सीट पर जनता के क्या होंगे मुद्दे? किस मुद्दे पे जनता इस बार वोट डालेगी?
उत्तर प्रदेश लोकसभा चुनाव में क्या होंगे महिलाओं के मुद्दे?
रोज़गार, भ्रष्टाचार, कानून व्यवस्था पर जनता की क्या है राय?
देखते रहिए हमारे साथ Fark India न्यूज़ चैनल पर।
सुल्तानपुर में?
माहौल जो है ठीक है, सुल्तानपुर नहीं पूरा प्रदेश में जो है गठबंधन की लहर चल रही है। अगर गठबंधन प्रत्याशी यहाँ से हारता है तो वो पूर्व विधायकों की देन है, क्योंकि ये खुद जो है विधायकी तो जीत नहीं पाए और गठबंधन जो प्रत्याशी हैं ये उन्हीं के भरोसे अपनी नैया पार करना चाहते हैं और ज़मीनी स्तर पे जो नेता हैं उनसे इनका कोई दूर दूर तक लेना लादना नहीं है। अगर यहाँ से गठबंधन हारता है तो पूरी ज़िम्मेदारी माननीयों की होगी सुल्तानपुर में। हाँ।
अच्छा भा, भा,
कि आप जो गलत नहीं कह रहे हैं, आप जो कह रहे हैं कि जो है बाहरी हैं, बाहरी बिल्कुल है। ये लोग आएँगे पंद्रह दिन में चुनाव लड़के चले जाएँगे, ठीक है। और जही रही बात जो है मेनका गांधी जी की, तो मेनका गांधी कहीं ना कहीं इसको जो है आप नहीं कह सकते हैं, उनका लगातार दौरा सुल्तानपुर में लगा है, ठीक है। और रही गठबंधन प्रत्याशी की बात जो है, गठबंधन प्रत्याशी को अभी सुल्तानपुर की जनता ने एक महीना पहले ही जाना है, एक महीना पहले ही जाना है, तो ये लाजमी है कि जो है चुनाव लड़ेंगे चले जाएँगे, ये निश्चित है।
ये ये ग्रा, ये ग्राम पंचायत हयात नगर है। यहाँ पे गठबंधन प्रत्याशी अभी पहुँचा, भाजपा का प्रत्याशी पहुँचा, बसपा का प्रत्याशी पहुँचा कि नहीं पहुँचा?
जी। हम्म। नहीं, भाजपा कैंडिडेट नहीं पहुँचे हैं और सपा कैंडिडेट पहुँचे हैं, ऐसा नहीं पहुँचे हैं जी।
पच्चीस तारीख को सुल्तानपुर में मतदान है, बहुत कम समय बचा है। युवाओं के क्या मुद्दे होंगे? भाजपा कह रही है अगर कांग्रेस की सरकार बनेगी इंडिया गठबंधन की, महिलाओं का मंगलसूत्र छीन लेंगे, दो भैंस है और एक भैंस जो है मुस्लिम को दे दिया जाएगा, ऐसा है क्या?
ये बताइए साठ साल में कितनी भैंस मुस्लिम को दे दिया गया और कहाँ किसका मंगलसूत्र छीन लिया गया बताइए। साठ साल कांग्रेस ने राज किया किसका मंगलसूत्र छीन लिया? और सब युवाओं की बात किए युवाओं का तो सबसे बड़ा मुद्दा है रो, रोज़गार का।
बताइए, पाँच साल से एक भर्ती निकली यूपीपी वाली, वो भी लीक हो गई। बता रहे हैं कमेटी बना रहे हैं, आज दस साल से इनकी सरकार चल रही है, अभी तक कमेटी नहीं गठित हुई। अब बताइए।
ये कह रहे हैं हम फ्री का राशन दे दिए, ये कह रहे हैं फ्री का वैक्सीन लगवा दिए, ये कह रहे हैं राम मंदिर बनवा दिए, ये कह रहे हैं तीन सौ सत्तर हटा दिए, तो इतना तो काम हुआ है और क्या चाहते हैं आप?
अच्छा ये बताइए, राम मंदिर बनने से वो तो आस्था का विषय है, वो तो ठीक है, राम मंदिर बनने से बताइए घर की जीविका चल जाएगी? अगर पूजा करने से घर की जीविका पूरी हो जाती है तो सब पूरा जितने जो बेरोजगार हैं सब वहीं राम मंदिर में जाके बैठ जाएं। बताइए। और बता रहे हैं आप
कि जहाँ इंडिया गठबंधन समाजवादी पार्टी को प्रत्याशी बनाया है, वहाँ कांग्रेस के लोग कभी कभी मीटिंगों से में नहीं दिख रहे हैं। जैसे सुल्तानपुर में ही हमने देखा है कई जगह ग्राउंड रिपोर्टिंग की कि यहाँ जब सपा के प्रत्याशी कार्यक्रम में शरीक रहते हैं तो आम आदमी पार्टी और कांग्रेस नहीं रहते। किस मजबूती से यहाँ समाजवादी पार्टी चुनाव लड़ रही है?
हाँ, ये ये एक रणनीतिक भूल है, आपने दुखती रग पर हाथ रखा है। और हमने तो प्रत्याशी को व्यक्तिगत अवगत कराया था, फोन उन्होंने किया था तो मैंने अवगत कराया था कि आप गठबंधन दल के जो महत्वपूर्ण घटक हैं, चाहे वो सीपीआई हो, सीपीएम हो, सीपीआईएमएल हो, या फिर कांग्रेस हो, या अन्य सामाजिक संगठन हो, उन जो पाँच साल जैसे आज चुनाव आया है तो तमाम तरह के नेता जिनका कोई राजनीति से सरोकार नहीं रहा है, जिनका जन सरोकार से जुड़े मुद्दों पर कोई लेना देना नहीं रहा है, वो पार्टी से टिकट खरीद करके आए हैं और जनता के बीच में है और जनता को ठगने के लिए तैयार बैठे हैं। तो उन लोगों को ये समझ नहीं है। अच्छा, जब प्रत्याशी आता है, एक अभी जो माहौल बन गया, जो ये माहौल बनाया गया कि कोई भी आएगा चुनाव लड़ ले उसके साथ, यही तो है कि जनता पहले जो जनता से जुड़ा होता था, पार्टियां उसको टिकट देती थी, और जो नेता लड़ने आता था वो सामाजिक समीकरण को जानता था कि सामाजिक संगठनों की भूमिका क्या है, गठबंधन धर्म क्या है, उसके अनुसार वो जो है रणनीति बना करके सहयोगी संगठनों के साथ मीटिंग करता था और वो गठबंधन जो है जमीन पर दिखता था। आज कहीं न कहीं ये चीज़ें हैं, तो ये रणनीतिक भूल मैं कहूँगा। बाकी जनता तैयार बैठी है और जो चीज़ें पॉजिटिव संदेश देना चाहिए, सकारात्मक संदेश जनता के बीच में जाना चाहिए, अगर वो कहीं नहीं जा पा रहा है तो इसी रणनीतिक then के कारण है। और किसी के पिछलग्गू बन करके अगर कोई चुनाव लड़ता है तो जैसा आपने देखा बाईस में जो परिणाम रहा तो वो कहीं दूर नहीं है। अगर कहीं से भी चुनाव अगर लूज होता है तो इन्हीं सारी कारगुजारियों की देन होगी। अगर वो जनता से सीधे संवाद कायम नहीं करते हैं, अगर वो सहयोगी गठबंधन दलों के साथ बैठक नहीं करते हैं, सीधे
और मारेंगे कि दिल्ली तक इसकी चिंगारी जाएगी। ऐसा बटन
राम बुआ राम भुआल को देखे हैं, जानते हैं कौन है?
राम भुआल करीब पाँच छः दफ़ा हमारे यहाँ हयात नगर ग्राम सभा में मीटिंग हो चुकी है। हाँ और ऐसा बटन दबाएंगे अब की कि पच्चीस तारीख को दिल्ली में चिंगारी जाएगी और कम से कम अस्सी सीट है, अस्सी को अस्सी समाजवादी पार्टी को हम जिताएंगे।
अरे भाई आप मोदी वाले निकल गए हो, चार सौ कह रहे हैं, प्रदेश पूरे देश में आप यूपीए में अस्सी करा, अरे कुछ भाजपा यहाँ काम की है, मंदिर बनवा दी, राशन दे दी, फ्री वैक्सीन दे दी, दो भैंस में से एक भैंस दान भी करवा रही है तब भी चार सौ पार।
ये सब कुछ अब की नहीं चलेगा जो राहुल गांधी जी ने कहा है डेढ़ सौ सीट उससे
अच्छा राहुल गांधी क्या कहे वही बताइए।
डेढ़ सौ सीट से ज़्यादा ये नहीं बढ़ेंगे। उन्होंने लिख दिया है कि ये प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे।
क्या नाम हुआ चाचा?
हमारा नाम रहीम है।
खेती किसानी करते हैं कि नहीं करते हैं?
हाँ खेती किसानी करते हैं।
तो सवाल खेती किसानी से ही हो। जो है क्या समस्या है किसानों की? सरकार दो, दो जो है दुगना दे दी है ना किसानों को आय दुगना कर दिया है।
दुगना क्या जो पैदा होता था वो भी खा ले रहे हैं जानवर, नीलगाय वगैरह।
हाँ हाँ केवल नीलगाय खा रहे हैं सांड तो नहीं खा रहे हैं ना?
हम्म। नहीं, सांड भी है, सांड भी हैं, सुअर भी हैं, जंगली, ये सब खा रहे हैं।
हाँ हाँ
न मटर मिल रही, न चना मिल रहा है, न अरहर मिल रही, गेहूँ की फ़सल चौपट कर दे रहे हैं।
हाँ हाँ
उड़द जो बोया है, आप पता लगाइए पूरे गाँव में कोई उड़द में फूल नहीं लगने दे रहा है वो नीलगाय।
हाँ अच्छा। क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम कायम मेहंदी चाँद है।
चाँद भाई चाँद खिल चाँद निकलेगा सुल्तानपुर में कि नहीं निकलेगा?
चाँद निकल चुका है।
हाँ किधर?
हम्म। जहाँ देखो वहीं चाँद।
हाँ
हाँ पूरे भारत में।
सब चांद ही चाँद है।
सब चाँद।
अरे चाँद एक ही है पूरे भारत में कहाँ कहीं चाँद निकाल दे।
अरे गठबंधन जो है एक ही है।
हाँ हाँ।
गठबंधन मेरा चाँद है। इस टाइम पूरे भारत में छा लिया है वो।
अच्छा।
हाँ।
सुल्तानपुर की क्या स्थिति होगी?
सुल्तानपुर में गठबंधन हमारा जीत रहा है समाजवादी पार्टी प्रत्याशी राम भुआल निषाद।
कौन है? और तो कह रहे हैं लोग कह रहे हैं कि क्षेत्र में निकल ही नहीं रहे हैं अभी पूरा टहल ही नहीं पाए।
वो वही वही लोग कह रहे हैं जो जिसको उनसे परेशानी बढ़ गई उनके आने से वही कह रहे हैं।
हाँ। मेनका जी गड़बड़ है क्या? काम नहीं की क्या?
अगर वो काम करे होती तो उनको मेहनत करने की क्या ज़रूरत थी जो अब दौड़ रही हैं?
हाँ। बड़े नेता हैं कम से कम इसी बहाने क्षेत्र भी देख रही हैं।
तभी तो उनको पता लगा कि अब बड़े नेता हैं छोटे नेता से कैसे लड़ा जाता है।
अभी तक मोदी जी देखिए 400 पार कर रहे थे अब जो है भैंस कह दिए मंगलसूत्र पे आ गए हैं। अब की बार कांग्रेस को सरकार बना रहे हैं मंगलसूत्र माताओं बहनों को छीन लेंगे।
वो तो कोई नहीं छीन पाएगा मंगलसूत्र। वो अपना मंगलसूत्र उनके बारे में खुद ही जानते हैं किसको मंगलसूत्र देना था कहाँ छोड़ के वो चले आए हैं मोदी जी खुद ही।
अपना?
और क्या?
हाँ।
और क्या बीवी बच्चे के साथ है ही नहीं है।
हाँ हाँ। क्या नाम हुआ भैया?
मेरा शोएब है।
क्या हाल रहेगा शोएब भाई?
इस बार तो वही समाजवादी गठबंधन रहेगी सरकार।
गठबंधन?
जी बिल्कुल।
पूरा मूड बना लिए हैं क्या सब लोग?
अभी मुंबई से सुबह ही आए हैं।
मुंबई से वोट देने चले आए।
वोट देने तो नहीं ऐसा बस आए हैं।
हाँ।
देखते हैं।
अच्छा।
जी।
तो यहाँ क्या हालचाल रहेगा? युवा हैं कुछ युवाओं के मुद्दे हैं डेवलपमेंट के बारे में सोचे हैं रोज़गार के बारे में सोचेंगे नहीं?
अब अब की बार यहाँ से बीजेपी जाएगी। ठीक है।
हम सोचे आएगी कह रहे हैं जाएगी।
नहीं नहीं यहाँ नहीं रहेगी अब की बीजेपी। वो वैक्स वो वो वैक्सीन लगवाई।
तो कहाँ रहेगी? मतलब यहाँ जाएगी। लग लगवाए हैं नहीं लगवाए?
वैक्सीन लगवाए हैं हमको खतरा है अभी इस टाइम वैक्सीन से।
काहे से?
वो अभी अभी मैं कहीं पे जा रहा हूँ कंपनी वाला नहीं ले रहा है मेरे को बेंगलोर में।
पहले वैक्सीन में जब लगवाते थे जो लेटर मिलता था मोदी जी की फ़ोटो आती थी दाढ़ी वाली देखे थे कि नहीं?
हाँ अब उसमें हाँ अब उसमें फ़ोटो नहीं आ रही है।
हाँ हाँ।
<laughs> वही तो दिक्कत है कहीं भी जाओ अब ये वैक्सीन जो है वैक्सीन जो निकाला था वो कंपनी भी बोल रही है अब इसमें इतना इतना खतरा है किसी को ब्रेक हाँ उसका कोई भरोसा नहीं है भैया। हाँ और और, और राशन फ्री का दे रहे हैं।
राशन राशन फ्री का दे रहे हैं।
अब यहाँ अखिलेश था ठीक है अखिलेश था इधर हम लोग के यहाँ समाजवादी पार्टी थी हमको साइकिल मिलता था इंटर फाइनल में।
हाँ हाँ।
तीस हज़ार रुपये मिलता था लैपटॉप मिलता था कुछ भी नहीं मिल रहा है अब मेरे को।
अरे तो भाई पंद्रह लाख रुपए आप पाएँगे कि लैपटॉप लेंगे? रुपए ज़्यादा है ना।
पंद्रह लाख रुपए मिला कहाँ पंद्रह लाख रुपए? हाँ खाते में आ रहा था आया ही नहीं पंद्रह लाख रुपए। वैक्सीन की बात है सब जगह सैनिटाइज हो रहा था यहाँ घंटा बजवा रहे थे हमारे बीजेपी जी।
कोरोना काल में।
कोरोना काल में हर जगह तुर्की देखो इधर देखो उधर देखो जहाँ देखो।